नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब परिवार rajasthan classes पर। आइए मेरे दोस्तों, आज अपन एक और नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है भारत के बाघ अभ्यारण्य। देखिए दोस्तों, जो भारत के बाघ अभ्यारण्य है ना, इसके साथ ही साथ अपन कुछ राष्ट्रीय उद्यान भी पढ़ने वाले, कुछ अभ्यारण्य भी पढ़ने वाले। मेरे दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट ये क्लास आपके लिए रहने वाली, क्योंकि देखिए आपको मैं बता चुका हूँ वन, वन्य जीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान हो गए, ये जो भी वनों से संबंधित, वन्य जीवों से संबंधित आपको पाँच से छः क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एग्जाम में, ज़्यादा ही देखने को मिलेंगे, मैं आपको कम ही बता रहा हूँ। तो आइए दोस्तों आज की क्लास को अपन सुपर फास्ट करते हैं। वैसे ध्यान से पढ़ना है सभी को, बाघ अभ्यारण्य ने थोड़ा सा भी अगर गलत कर दिया तो आपका एक नंबर जो है, एक क्वेश्चन बिल्कुल कम हो जाएगा, है ना। गलत नहीं करने। बाघ अभ्यारण्य दोस्तों स्पेशल जो कि प्रश्नोत्तरी होने वाली, इसमें कुछ ऐसे क्वेश्चन भी है जो पिछले एग्जाम्स में पूछे गए हैं, ठीक है। तो आइए मेरे दोस्तों आज की क्लास को शुरुआत करते हैं, मेरे साथ बने रहिएगा लास्ट तक। और बाघ अभ्यारण्य की दृष्टि से दोस्तों पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य कौन सा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य पूछा है आपको। देखिए एक तो बाघ अभ्यारण्य होता है, एक वन्य जीव अभ्यारण्य होता है और एक राष्ट्रीय उद्यान होता है। मेरे दोस्तों ध्यान रखना, ये तीनों चीजें अलग-अलग होती है और तीनों चीजें देखिए अलग-अलग तो होती है, लेकिन ध्यान रखना कि जैसे कोई राष्ट्रीय उद्यान है ना, राष्ट्रीय उद्यान है तो वो बाघ अभ्यारण्य भी हो सकता है मेरे दोस्तों। अगर कोई वन्य जीव अभ्यारण्य है तो वो बाघ अभ्यारण्य भी हो सकता है वो, ठीक है ना। तो इन चीजों का बिल्कुल अच्छे तरीके से ध्यान रखेंगे, क्लियर। चलो तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य कौन सा है मेरे दोस्तों? सिंपल सी बात है, नागार्जुन सागर श्री सेलम हो जाएगा, ए ऑप्शन। अब आप कहेंगे सर ये कहां पर आता है? मेरे दोस्तों काफी भाई बहनों को ये प्रश्नोत्तरी में ये प्रश्न करवा चुका हूं, वे आज क्या करेंगे, वो इसको जो है आज रिवाइज के तौर पर लेंगे, रिवाइज के रूप में पढ़ना है, ठीक है। काफी क्वेश्चन आपके लिए नए भी होंगे। तो मेरे दोस्तों आंध्र प्रदेश में, और आप कहेंगे सर आंध्र प्रदेश से जो है कुछ एक सीमा जो है देखिए तेला, तेलंगाना भी है, तो दोस्तों बिल्कुल तेलंगाना में भी ये विस्तृत है, ध्यान रखना आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में विस्तृत है। आप कहेंगे सर इसको जो है कब घोषित किया गया? मेरे दोस्तों उन्नीस सौ बयासी तिरासी में इसको घोषित किया गया बाघ अभ्यारण्य के रूप में, क्लियर। चलो अब आप पूछ लेंगे कि सर क्षेत्रफल की दृष्टि से इतना ही बड़ा है तो कुल कितना बड़ा है? तो दोस्तों तीन हज़ार पाँच सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर है मेरे दोस्तों, कितना ये इतना है। तो ये चीज़ें ध्यान रख लेना, तीन हज़ार पाँच सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर लंब बड़ा है, इतना है जो कि हाँ बड़ा है क्षेत्रफल की दृष्टि से। आंध्र प्रदेश में सर्वाधिक है जो विस्तृत है, थोड़ा सा तेलंगाना में भी है, उन्नीस सौ बयासी में घोषित हुआ था, जिसका नाम है नागार्जुन सागर श्री सेलम। आगे बढ़ूं, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न, जिम कार्बेट बाघ रिजर्व कौन से राज्य में स्थित है?
आइए मेरे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर दो पे कि जिम कार्बेट बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? जैसा कि ऑप्शन है ओडिशा, ऑप्शन असम भी है, ऑप्शन बिहार भी, ऑप्शन उत्तराखंड भी है। तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, राइट आंसर सभी का हो जाएगा सर ये जिम कार्बेट, तो सर डी ऑप्शन हो जाएगा उत्तराखंड में, ठीक है। तो देखिए दोस्तों अगर हम बात करें इस जिम कार्बेट के बारे में, उत्तराखंड में भी मेरे दोस्तों कहाँ पर है तो नैनीताल में, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अच्छा तो जिम कार्बेट के बारे में काफ़ी जानकारी है दोस्तों। देखिए ये जो है ना, ये दोस्तों वन्य जीव अभ्यारण्य भी है। क्या ये वन्य जीव अभ्यारण्य, पहले तो वन्य जीव अभ्यारण्य बना, उसके बाद इसको जो है दोस्तों क्या बनाए, इसके बाद इसको है जो बाघ रिजर्व बनाया, ठीक है, बाघ परियोजना बनाई। ओके साहब, अब देखिए दोस्तों इसका पुराना जो नाम था ना वो क्या था, जेम्स। इसका पुराना नाम मेरे दोस्तों ध्यान रखना जेम्स एडवर्ड कार्बेट। क्या एडवर्ड कार्बेट था इसका प्राचीन नाम, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखेंगे पहले तो, ठीक है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर जो सर्वाधिक जो रहते हैं ना वो कैसे बाघ रहते हैं, बंगाली बाघ रहते हैं। तो सर्वाधिक ये अगर पूछ लिया जाए कि भाई बंगाली बाघ के लिए कौन सा अभ्यारण्य प्रसिद्ध है, तो दोस्तों अभ्यारण्य को या फिर हाँ बाघ रिजर्व कह लो, बंगाली, बंगाली बाघों के लिए ये प्रसिद्ध है मेरे दोस्तों। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसके साथ साथ यहाँ पर और भी विचरण करते हैं बहुत सारे, जैसे हाथी है, बाघ है, चीता है, ठीक है, जैसे कि हिरण, भालू, नील गाय वगैरह यहाँ पर इस बाघ अभ्यारण्य में विचरण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइगर स्टेट किस राज्य को कहते हैं? देखिए मेरे दोस्तों टाइगर रिजर्व कौन से राज्य को कहते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। और अब आपसे मैं कर लूं कि भाई टाइगर रिजर्व तो इस राज्य को कहते हैं, ठीक है, कौन से राज्य को, मध्य प्रदेश को कहते हैं दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर सर्वाधिक बाघ रिजर्व है इसीलिए कहा जाता है। अब कितने ये अपन आगे बात करते हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों टाइगर मैन किसे कहा जाता है मेरे दोस्तों ध्यान रखना है, आप सभी को पता है, वैसे कैलाश सांखला जी को कहते हैं टाइगर रिजर्व, टाइगर मैन। तो दोस्तों ये कहाँ के थे, ये जोधपुर के थे। आपको याद होगा मेरे दोस्तों इनके नाम पर, इनके नाम पर क्या दिया जाता है, एक वन्य जीव संरक्षक पुरस्कार भी दिया जाता है, ठीक है। और वो कौन से क्षेत्र में दोस्तों, इसी क्षेत्र में, वन्य जीव संरक्षण क्षेत्र में उत्कृष्ट जो कार्य करते हैं उनको दिया जाता है। और मेरे दोस्तों प्रशस्ति पत्र वित्त और साथ में क्या दिया जाता है मेरे लाडलो, पचास हजार रुपये, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, इनके नाम का पुरस्कार भी दिया जाता है। ओके साहब, अगला प्रश्न आता है, इनमें से भारत का बाघ अभ्यारण्य कौन सा है? देखिए दोस्तों यहाँ पर कंफ्यूज करने वाली चीजें ये होती है कि बाघ अभ्यारण्य कौन सा है या वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है या फिर राष्ट्रीय उद्यान कौन सा, बस तीन होते हैं, ठीक है। तो इंद्रावती दोस्तों क्या है, इंद्रावती, इनमें से भारत का बाघ अभ्यारण्य पूछा, वैसे है सारे के सारे भारत के, लेकिन बाघ अभ्यारण्य तो मेरे दोस्तों ध्यान रखना, महावीर जो है ना, भगवान महावीर उद्यान है ना, ये तो क्या है, ये जो है अपना वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है। आप कहेंगे सर तो ये कहाँ पर है, तो दोस्तों ध्यान रखना ये गोवा में है। कहाँ पर है मेरे दोस्तों, गोवा में। दालमा वन्य जीव अभ्यारण्य की बात करें तो दोस्तों ये झारखंड में, ये भी वन्य जीव अभ्यारण्य मेरे दोस्तों क्या है, वन्य जीव। बस्सी अभ्यारण्य की बात करें तो चित्तौड़गढ़ है मेरे दोस्तों, सभी को पता है बस्सी है, क्योंकि ये कहाँ पर है, राजस्थान में, सबको पता है। इंद्रावती अभ्यारण्य जो है ना ये दोस्तों बाघ रिजर्व है, ठीक है, बाघ रिजर्व है। आप कहेंगे सर ये कहाँ पर है, मेरे दोस्तों ये बिहार में है। आप कहेंगे सर इसको कब घोषित किया? उन्नीस सौ बयासी तिरासी में इसको भी घोषित किया जाता है। क्लियर सी बात है दोस्तों, ध्यान रखना, हर चीज़ को बड़े अच्छे से क्लियर करना है, बस एक ही चीज़ है, ठीक है। अनर्गल कमेंट पर ध्यान ना दे अपन, है ना। चलो अगला प्रश्न क्या है, और अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में कुल कितने बाघ रिजर्व है। देखिए दोस्तों उत्तर प्रदेश में, यूपी में कुल कितने जो है बाघ रिजर्व है, बाघ परियोजनाएं हैं। देखिए दोस्तों पांच दे रखा है ऑप्शन, ऑप्शन आठ भी है, ऑप्शन तीन भी है और ऑप्शन एक भी है। मेरे दोस्तों most important question A option को करेंगे लॉक, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। ए ऑप्शन को लॉक किया जाएगा। बोले सर पांच है क्या, तो एक दो का नाम भी बता दो। देखिए दोस्तों जो महत्वपूर्ण है वो मैं आप पे बताता हूँ, बाकी जो है आगे क्वेश्चन आ जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों दुधवा जो है ना ये उन्नीस सौ सत्तासी में जो घोषित हुआ था, उन्नीस सौ सत्तासी में घोषित हुआ था एक। नंबर दो की बात करूं दोस्तों अमानगढ़, क्या अमानगढ़ भी यहीं पर है दोस्तों यूपी में, जिसको घोषित किया था दो हज़ार बारह में, ठीक है। दो हज़ार बारह में जैसे मुकुंदरा को किया था ना अपने राजस्थान में उसी समय। और दोस्तों बात करें नंबर तीन की तो पीलीभीत कहाँ पर है मेरे दोस्तों, ये भी यहीं पर है, ठीक है। तो ये दोस्तों ध्यान रखना उत्तर प्रदेश में कुल पाँच है और ये भी दो हज़ार बारह में ही हुआ था। तो दोस्तों पाँच है जिसमें तीन अपने क्लियर कर लिए, आगे दो और आ जाएंगे, क्लियर हो जाएगा मैटर आपका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए मेरे साथ। अगला प्रश्न है, भारत में उन्नीस सौ तिहत्तर में कुल कितने राष्ट्र जो थे टाइगर रिजर्व थे। देखिए दोस्तों आसान क्वेश्चन है वैसे, उन्नीस सौ तिहत्तर का पूछा जरा आप कहेंगे सर उससे हमें क्या संबंध, अरे साहब तो जीके का नाम क्या है, जीके का दूसरा नाम यही तो है ना, इतिहास रटना, ठीक है। चलो तो भारत में उन्नीस सौ तिहत्तर में कुल कितने टाइगर रिजर्व थे, तो मेरे दोस्तों उस समय जो थे ना वो नौ टाइगर रिजर्व थे। कितने थे मेरे दोस्तों? नौ टाइगर रिजर्व थे, ध्यान रखना। अब आप कहेंगे सर वर्तमान में कितने, मेरे दोस्तों वर्तमान में पचास टाइगर रिजर्व है। कितने? पचास। कहीं पर आपको देखिए दोस्तों इक्यावन भी मिलेंगे, ठीक है। तो ये पचास जो दे रखे हैं ऑथेंटिक बुक में अभी तक पचास ही दे रखे हैं लेटेस्ट, तो ध्यान रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो दोस्तों ये चीज़ हो गई आपकी। अब अपन आगे बढ़ते हैं और उस समय जो थे वो कुल कितने थे, नौ ही थे, ठीक है। और उसी समय दोस्तों उन्नीस सौ तिहत्तर की बात करें ना, उस समय टाइगर परियोजना चलाई जा रही थी, अ, टाइगर रिजर्व, टाइगर रिजर्व परियोजना जो चलाई जा रही थी, इसमें जो है दोस्तों आपको याद होगा कैलाश सांकला ने पूर्ण रूप से सहयोग किया था। और उस समय इंदिरा गांधी जो थी, ठीक है, इंदिरा गांधी के समय कैलाश सांकला ने भी पूर्ण रूप से योगदान दिया, इसमें जो है महत्वपूर्ण भूमिका उन्हीं की रही थी। चलिए तमिलनाडु में कौन सा बाघ अभ्यारण्य है? देखिए दोस्तों तमिलनाडु में जो है ना कौन सा बाघ अभ्यारण्य है, अन्नामलाई बाघ अभ्यारण्य। देखिए दोस्तों एक चीज़ तो यहाँ पर ये चीज़ आपकी अच्छी सी है जो कि क्लियर हो रही कि कौन से माह में या फिर कौन से वर्ष में इसको स्थापित किया गया, घोषणा की गई। तो दोस्तों अन्नामलाई की दो हज़ार सात में घोषणा की गई, मधुमलाई की दो हज़ार सात में की गई और सत्यमंगलम की दो हज़ार तेरह में की गई और उपरोक्त सभी। तो सिंपल सी बात है मेरे दोस्तों, ध्यान रखना है आपको कि तमिलनाडु में जो है ना ये उपरोक्त सभी जो है विथ जो एडवांस, देखिए दोस्तों यहाँ पर ये चीज़ बढ़िया है, तो डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। एक यहाँ पर दोस्तों और है जैसे कि कालकड, क्या नाम से, कालकड मुंद थुरई, ठीक है, कालकड़ मुंद थुरई जो नाम से है, ये भी दोस्तों ये 1988 में इसको घोषणा हुई थी इसकी। तो ये कहाँ पर है? ये भी तमिलनाडु में। तो तमिलनाडु में कुल कितने हो गए? चार हो गए दोस्तों, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलो अगला प्रश्न है, महाराष्ट्र में कुल कितने बाघ अभ्यारण्य हैं? देखिए दोस्तों महाराष्ट्र में जो है ना कुल कितने बाघ अभ्यारण्य हैं, जल्दी बताइएगा दोस्तों, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है वैसे, है ना, ज़्यादा लंबी क्लास नहीं होगी ये, पर आपको लास्ट तक देखना अगर बाघ अभ्यारण्य और कुछ और भी अन्य तथ्य जो है क्लियर करने हैं तो। महाराष्ट्र में कुल कितने बाघ अभ्यारण्य मेरे दोस्तों? महाराष्ट्र में कुल जो है ना बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, छः अभ्यारण्य दोस्तों। कितने? छः अभ्यारण्य, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखना। अब मध्य प्रदेश में भी दोस्तों हाईएस्ट है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों अगर हम बात करें ना यहाँ पे, जैसे कि एक तो सह्याद्री है, कौन सा है? सह्याद्री नाम से अभ्यारण्य कहाँ पर है मेरे दोस्तों? बाघ अभ्यारण्य ये यहीं पर है, जो कि 2009 में इसकी घोषणा हुई थी, ठीक है। और दोस्तों मेलघाट की बात करें, मेलघाट की बात करें तो मेलघाट में उन्नीस सौ, मेलघाट को उन्नीस सौ तिहत्तर में है जो मिली, मिला था दर्जा। और दोस्तों पेंच है एक और, यहाँ पे पेंच की बात करें तो उन्नीस सौ बानवे में इसको दर्जा मिला था। तो कितने हो गए? तीन यहाँ पर आपके क्लियर हो गए, बाकी तीन और आगे आ जाएंगे, सह्याद्री, मेलघाट और पेंच, ठीक है। ये महाराष्ट्र के मेरे दोस्तों। मध्य प्रदेश में कितने हैं वो भी अपन पढ़ते हैं, आगे आइएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा बाघ अभ्यारण्य कौन सा है? और ये क्वेश्चन मेरे दोस्तों आज तक रहा ना, आज तक वैसे बना तो नहीं है लेकिन कंफ्यूजन में रहा है। हर जगह आप देख लेना, हर जगह आप देख लेना कि ये क्वेश्चन अलग-अलग दे रखा है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से छोटा जो बाघ अभ्यारण्य है ना, ठीक है, तो दूधवा होगा नहीं मेरे दोस्तों, जिसमें जो ऑप्शन दे रखा है ना, ऑप्शन के आधार पे आपको करना होगा मेरे दोस्तों, ठीक है। अगर ऐसे ऑप्शन दे दिए तो, तो आप कर लेंगे कि सर है जो पेन्स हम कर ही लेंगे, लेकिन दोस्तों कहीं कहीं पे एक बोर का भी ऑप्शन दे रखा है, बोर अभ्यारण्य, बोर बाघ अभ्यारण्य। दोस्तों अगर पेन्स ऑप्शन आए ना तो आप बोर बाघ अभ्यारण्य कर लेना, ठीक है। चलो अब अपन आगे बढ़ते हैं। अगर दोस्तों दोनों ऑप्शन आए तो पेंस ही करना होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है कि भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? देखिए दोस्तों भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान पूछा है, बाघ अभ्यारण्य नहीं पूछा है कि भाई बाघ अभ्यारण्य। तो दोस्तों बाघ अभ्यारण्य के बारे में तो अपन बात कर चुके हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे राइट आंसर की बात करें कि सबसे बड़ा जो है ना राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, मैंने बताया जैसा कि और भी आपके साथ साथ क्लियर काफ़ी होने वाले हैं। तो दोस्तों हेमिस अभ्यारण्य हो जाएगा, ठीक है। भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान हेमिस है और हेमिस जो है पड़ता है ये दोस्तों मेरे दोस्तों कहाँ पर पड़ता है? जम्मू कश्मीर में पड़ता है। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के लेह में पड़ता है, ठीक है। अच्छा ये कितना है मेरे दोस्तों? 3550 वर्ग किलोमीटर। कितना है मेरे प्यारे साथियों? 3550 वर्ग किलोमीटर है। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लेना। अब आपका अगला प्रश्न आता है, राजस्थान में कुल कितने बाघ रिजर्व हैं? देखिए दोस्तों राजस्थान में कुल कितने बाघ रिजर्व है, कितना आसान सा प्रश्न है ना।
देखिए दोस्तों राजस्थान में कुल कितने बाघ रिजर्व है, ये क्वेश्चन परफेक्ट है मेरे दोस्तों। अब आपसे पूछा जाए राजस्थान में कितने जो है राष्ट्रीय उद्यान है, तो ये क्वेश्चन भी परफेक्ट है मेरे दोस्तों। अभी तक तीन है, चौथा बनने वाला है राष्ट्रीय मरु उद्यान, लेकिन वो अभी तक बना नहीं है, तो तीन है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों राजस्थान में कुल कितने बाघ रिजर्व है, सिंपल सी बात है मेरे दोस्तों, तीन है। सभी लॉक कर रहे हैं सर, डी ऑप्शन को लॉक कर दीजिए, ओके साहब। अब आपको पूछा जाए कि भाई रणथंभौर जो है, रणथंभौर है एक तो कहाँ पर है मेरे दोस्तों, सवाई माधोपुर में। क्या पे है? सवाई माधोपुर में है, ठीक है। अब आप दूसरा कहेंगे सर दूसरा कौन सा है, सरिस्का है मेरे दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों देखिए ये तो 1973 में हुआ था इसकी घोषणा, ठीक है। सरिस्का जो कि अलवर में, इसको 1978 में बनाया था, ठीक है। और नंबर तीन है जो कि मुकुंदरा मेरे दोस्तों, मुकुंदरा, ठीक है। और ये मेरे दोस्तों 2012-13 में इसको स्वीकृति मिली थी। तो तीनों जो है आपके क्लियर हो गए विथ वर्ष। दोस्तों वर्ष के बारे में पूछा जाता है राजस्थान पुलिस में, इसके बारे में ये प्रश्न पूछा गया था मुकुंदरा का, ठीक है ना, सबको याद होगा। तो यहाँ पर जो है तीन हो जाएगा। क्लियर सा क्वेश्चन है दोस्तों। अब अपन आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, देश में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? देखिए दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान का पूछा जा रहा है आपसे, देश में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है, ठीक है, यही पूछा जा रहा ना। तो सिंपल सा क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, मध्य प्रदेश होगा या उत्तर प्रदेश होगा या फिर ओडिशा या फिर महाराष्ट्र। तो दोस्तों सिंपल सा क्वेश्चन है, ए ऑप्शन होगा मध्य प्रदेश। बोले सर राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में कितने हैं? तो दोस्तों ध्यान रखना ग्यारह है। कितने मेरे दोस्तों? ग्यारह है, ठीक है। तो देश में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में, बोले कितने हैं? तो ग्यारह उद्यान है दोस्तों। और राजस्थान में कितने? तीन ही है साहब, ठीक है। चलो अगला प्रश्न है मेरे दोस्तों, अगला क्या पूछा जा रहा है आपसे? अगला ये पूछा जा रहा है कि भारत का सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? सबसे पहले कौन से राष्ट्रीय उद्यान को जो है दर्जा दिया गया था कि भाई ये अपना राष्ट्रीय उद्यान है? तो मेरे दोस्तों जिम कार्बेट होगा या बांदीपुर होगा या फिर रोहिला होगा या सुंदरवन होगा। बिल्कुल दोस्तों जिम कार्बेट हो जाएगा, ए ऑप्शन आपका राइट आंसर। मैंने जैसा कि आपको बताया कि सबसे पहली परियोजना भी यही है मेरे दोस्तों, कौन सी? सबसे पहली बाघ परियोजना भी यही है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। जो कि देखिए दोस्तों उन्नीस सौ तिहत्तर में इसको यहाँ पर घोषणा की थी इसकी, ठीक है, उन्नीस सौ तिहत्तर में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर अगर बात करें, ठीक है, ये अभ्यारण्य जो है ना, ये राष्ट्रीय उद्यान जो है ना, राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों इसको कब घोषित किया गया? तो दोस्तों ये 1935 में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया इसे, ठीक है, ध्यान रखना। ये इसका दोस्तों एली नेशनल पार्क भी कहा जाता है इसे, एली नेशन नेशनल पार्क भी कहा जाता है इसे। और ये मेरे दोस्तों उत्तराखंड में है, कहाँ पर है? उत्तराखंड में, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। देखिए दोस्तों वन्यजीव अभ्यारण्य सबसे पहले क्या होता है, वो वन्यजीव अभ्यारण्य होता है, ठीक है। और कहीं कहीं पे डायरेक्टली वो राष्ट्रीय उद्यान हो जाता है, वो अलग बात है। उसके बाद उसको राष्ट्रीय उद्यान अगर उसमें जो है ज़्यादा पशु होते हैं या फिर ज़्यादा विचरण करते हैं या फिर उसका जो कार्य क्षेत्र रहा है वो अच्छा रहा है, उत्कृष्ट रहा है, तो उसको जो है इस प्रकार से किया जाता है। चलिए दोस्तों अब अपन आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य में छह बाघ अभ्यारण्य है?
देखिए दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा बताइए। देखिए दोस्तों ए और बे दोनों होगा यहाँ पर, ठीक है, ए और ब यहाँ पर दोनों होगा। अब आप बताएंगे मेरे दोस्तों कि किस राज्य में छह अभ्यारण्य है, क्या किस राज्य में, इनमें से कौन से राज्य में छह अभ्यारण्य है, अब आप सभी को बताना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है ना। तो देखिए किस राज्य में छह अभ्यारण्य, देखिए दोस्तों मध्य प्रदेश में छह अभ्यारण्य है, ठीक है, और दोस्तों देखिए महाराष्ट्र में भी छह अभ्यारण्य है। कहाँ पर? महाराष्ट्र में भी। तो दोस्तों अगर तमिलनाडु की बात करें, अभी अभी मैंने आपको बताया कि भाई चार अभ्यारण्य तमिलनाडु में मेरे दोस्तों, अभी अभी तो बता दिया ना आपको, क्या अभी तो बताया कि भाई तमिलनाडु में कितने मेरे दोस्तों, तमिलनाडु में चार है। महाराष्ट्र के अभी मैंने आपको बताए तीन, जैसे कि सह्याद्री, मेलघाट और पेंच अभी बताए, बाकी क्या आ जाएंगे, ठीक है। मध्य प्रदेश के भी दोस्तों मैंने आपको काफ़ी बताए, तो ध्यान रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले एक बार और तमिलनाडु के दोस्तों मैंने आपको बता दिए, एक तो कालकड है, एक सत्यमंगलम है, एक मधुमलाई है, एक अन्नामलाई है, ठीक है। अन्नामलाई, मधुमलाई, सत्यमंगलम और मुंदथुरई, ठीक है। तो ये जो है ये तमिलनाडु है, ठीक है। तो यहाँ पर ए और बी दोनों सही आंसर हो जाएंगे। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा बाघ रिजर्व मध्य प्रदेश में नहीं है? देखिए दोस्तों यहाँ पर प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा बाघ रिजर्व मध्य प्रदेश में नहीं है, इनमें से मध्य प्रदेश में नहीं है। सिंपल सी बात है मेरे दोस्तों, राइट आंसर सभी का होना चाहिए ए ऑप्शन। बोले सर कौन सा? कमलांग। मेरे दोस्तों तीन आपके क्लियर हो गए थे, अब तीन यहाँ पर कर लीजिएगा, तीन यहाँ पर कर लीजिए, कान्हा, बांधवगढ़ और सतपुड़ा। मेरे दोस्तों ये कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश में। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। कान्हा, बांधवगढ़ और सतपुड़ा जो है ये तीनों कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश में। और निम्न में से कौन सा बाघ जो मध्य प्रदेश में नहीं है? तो दोस्तों वो कमलांग जो है, कमलांग कहाँ पर है दोस्तों? ये अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पर है प्यारे दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश में। कमलांग अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पलामू बाघ रिजर्व जो है ये कौन से राज्य में स्थित है? ये प्रश्न आपसे किया जा रहा है पलामू नाम से। दोस्तों इसकी बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में इसको भी घोषणा मिली थी बाघ रिजर्व के रूप में, ठीक है। तो देखिए दोस्तों राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा झारखंड। झारखंड में दोस्तों बेतला में है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पलामू जो है, पलामू को बेतला बाघ अभ्यारण्य या फिर पलामू जो है बाघ बेतला में, ये चीज़ ध्यान रखेंगे रखेंगे। झारखंड में है दोस्तों, उन्नीस सौ चौहत्तर तिहत्तर चौहत्तर में इसकी भी घोषणा हुई थी। ये क्वेश्चन बहुत आसान है मेरे दोस्तों, बहुत आसान है, क्योंकि आप सभी को बताएं कि भाई देखिए सुंदरवन बाघ अभ्यारण्य कहाँ पर है, ये क्वेश्चन है। राजस्थान ऑप्शन है, तमिलनाडु ऑप्शन है, केरल भी है और पश्चिम बंगाल। आप सभी को पता है मेरे दोस्तों कि सुंदरवन डेल्टा जो है सबसे बड़ा डेल्टा है, कहाँ पर है सभी को पता है। तो दोस्तों ये पश्चिम बंगाल में है, ठीक है। तो यहाँ पर ये प्रश्न क्या किया जा रहा है, सुंदरवन बाघ अभ्यारण्य कहाँ, ये भी पश्चिम बंगाल में है। तो मेरे दोस्तों बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको भी है ना उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में जो है बनाया गया था, घोषणा इसकी भी की गई थी, ठीक है। चलो आगे बढ़े दोस्तों, अगला प्रश्न है कैलाश सांखला किससे संबंधित है? आसान सा प्रश्न जो कि आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। देखिए दोस्तों कैलाश सांखला किससे संबंधित है? बाघ रिजर्व से, पर्यावरण से संबंधित है, जल से संबंधित है या फिर सामाजिक कार्यों से संबंधित है। सिंपल सी बात है, सभी का आ रहा है सर ए ऑप्शन को लॉक करेंगे। ओके साहब, देखिए दोस्तों टाइगर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है या फिर टाइगर मैन कहा जाता है, भारत का टाइगर मैन, ठीक है। और दोस्तों ध्यान रखना बाघ रिजर्व से संबंधित है ये, ठीक है। और इनके नाम का पुरस्कार भी मैं आपको बता चुका हूँ, जैसे प्रशस्ति पत्र और जो है पचास हज़ार रुपये दिए जाते हैं। और दोस्तों टाइगर रिजर्व उन्नीस सौ तिहत्तर में आप सभी को पता होगा इंदिरा गांधी द्वारा एक परियोजना का शुभारंभ किया गया था, ठीक है। और टाइगर और टाइगर दोस्तों एक तो लिखा था इन्होंने टाइगर, ठीक है, आपको याद होगा, और एक लिखा था टाइगर, देखिए रिटर्न ऑफ द टाइगर, हाँ रिटर्न ऑफ द टाइगर, एक तो था टाइगर केवल और एक था रिटर्न ऑफ द टाइगर. तो दोस्तों ये पुस्तकें किसकी, इन्हीं की पुस्तकें हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण का गठन कब किया गया? देखिए दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर पूछा क्या जा रहा है आपसे कि राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण का गठन कब किया गया? सितंबर 2020 को? अरे नहीं साहब, कैसे हो सकता है? सितंबर 2019, 2009 को नहीं, 5 को नहीं, 6 को हो जाएगा दोस्तों राइट आंसर, सितंबर 2006 को। आप बोलेंगे सर सितंबर कौन सा, तो दोस्तों ध्यान रखना 4 सितंबर 2006 को ये घोषणा होती है, देखिए राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की, ठीक है। तो इसका गठन जो है 6 सितंबर 2006 को होता है, 4 सितंबर 2006 को होता है, ध्यान रखना 4 सितंबर 2006 को राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की गठन कहो या फिर घोषणा कह लो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कुल टाइगर रिजर्व वाले राज्यों की संख्या कितनी है? देखिए दोस्तों एक बार वापस से पढ़ लेना, इसमें कई बार क्वेश्चन में कंफ्यूज हुए आप, ठीक है, और बार बार ये क्वेश्चन आपका आ रहा है कि भारत में कुल टाइगर रिजर्व वाले जो राज्यों की संख्या है वो कितनी है, ऐसा प्रश्न किया। अभी भी कोई भाई बंधु जो है बी ऑप्शन बताएंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो नहीं है ये बावन नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए मैंने आपको जैसा कि बताया टाइगर रिजर्व की बात करें तो कुल जो है ना पचास है फिलहाल, ठीक है, और कहीं कहीं पे इक्यावन भी दे रखा है। लेकिन ध्यान रखना कि ये क्या पूछा जा रहा है कि टाइगर रिजर्व वाले राज्यों की संख्या कुल कितने राज्यों में टाइगर रिजर्व, तो दोस्तों 18 राज्यों में ही टाइगर रिजर्व है, बाकी कोई राज्यों में टाइगर रिजर्व नहीं है, 18 में ही है। और दोस्तों आपको ध्यान होगा कि विश्व का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है, तो दोस्तों ध्यान रखना हुकांग वैली है। मेरे दोस्तों मैं आपको बता चुका हूँ हुकांग वैली कहाँ पर है, म्यांमार में दोस्तों, कहाँ पर है, म्यांमार में, ठीक है। और आप सभी को पता है कि राजस्थान भारत की जो म्यांमार की जो सीमा लगती है सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर की लगती है मेरे दोस्तों, कितनी, सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर की लगती है, जिसमें दोस्तों मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश जो कि इससे सीमा बनाते हैं। मेरे दोस्तों सभी को पता है, सभी को पता है। आइए मेरे दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। निम्न में से असुमेलित जो है कौन सा हो जाएगा इनमें से।
इनमें से असुमेलित कौन सा है मेरे दोस्तों, ये आप सभी को बताना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। निम्न में से असुमेलित वाल्मीकि अभ्यारण्य की बात करें मेरे दोस्तों तो ये कहाँ पर है? ये मेरे दोस्तों बिहार में, सिंपल सा क्वेश्चन है। सरिस्का राजस्थान दोस्तों, क्या बात है ना। नागरहोल दोस्तों ये कर्नाटक में है, ठीक है। और पेरियार की बात करें मेरे दोस्तों तो पेरियार जो है ये तमिलनाडु में नहीं है। बोले सर कहाँ पे है? तो मेरे दोस्तों तमिलनाडु में नहीं, ये पेरियार केरल में, ठीक है, सभी को बताएं। और यहाँ पर दोस्तों एक पर्वतीय नगर भी है पेरियार। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है। बढ़े आगे क्या दोस्तों, देखिए बिहार की बात करें, बिहार में ये वाल्मीकि है ना बाघ परियोजना, ये एक ही है, ठीक है, बिहार में एक ही है। सरिस्का दोस्तों ये राजस्थान में, जबकि राजस्थान में कुल तीन है मेरे दोस्तों, ठीक है। अब कर्नाटक में भी कंफ्यूजन है दोस्तों, कहीं पे पाँच बता रखा है, कहीं पे छः, तो दोनों याद रखेंगे पाँच छः, ठीक है, पाँच या फिर छः जो है कर्नाटक में जो है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध बांधवगढ़ बाघ अभ्यारण्य को कब घोषित किया गया? प्रसिद्ध जो बांधवगढ़ बाघ अभ्यारण्य है ना, पहले तो हमें ये चीज़ पता होनी चाहिए कि ये है कहाँ पर। तो देखिए दोस्तों ये आपका एमपी में, कहाँ पर है? एमपी में, ठीक है। बांधवगढ़ कहाँ पर है मेरे दोस्तों? एमपी में। अब ये चीज़ भी ध्यान होनी चाहिए कि इसको कब घोषित किया गया, उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे, ठीक है। तो बांधवगढ़ दोस्तों मध्य प्रदेश में तिरानवे चौरानवे में इसको घोषणा की गई इसकी। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ए ऑप्शन बताने वाले हर भाई हर बहन का राइट आंसर होगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेलघाट बाघ अभ्यारण्य। देखिए दोस्तों प्रश्न क्या है, मेलघाट बाघ अभ्यारण्य का कुल क्षेत्र कितना है? देखिए दोस्तों कुछ समय लगेगा अगर एडवांस पढ़ना है तो, है ना, थोड़ा सा एडवांस, अगर एडवांस नहीं बताऊंगा आपको ये टॉपिक समझ में, नाम क्यों दिया है टॉपिक का, टॉपिक वाइज पढ़ेंगे। ऐसा तो है नहीं कि भाई मॉक टेस्ट आपको वैसे पीडीएफ बना के दे दूं, ठीक है, वैसे भी आपको जो पीडीएफ आएगी ना वो इतनी एडवांस के साथ नहीं आएगी मेरे दोस्तों, उसमें मैं कैसे बोल के बताऊंगा। तो पीडीएफ में तो क्वेश्चन आ गया और उसका आंसर आ गया, बस फाइनल है। तो दोस्तों इसीलिए क्लास के बारे में कह रहा हूँ, क्लास को अटेंड किया करें, ठीक है ना। तो दोस्तों मेरा उद्देश्य है कि आपको सभी को पता है, उद्देश्य बार बार डेली डेली क्या बताए ना। चलो तो राइट आंसर दोस्तों मेलघाट बाघ अभ्यारण्य का जो कुल क्षेत्रफल है ना वो 1500 वर्ग किलोमीटर में दोस्तों। कहाँ कितना है? 1500। अब आप कहेंगे सर ये कहाँ पर है, ध्यान रखना मेरे दोस्तों ये महाराष्ट्र में। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में, ठीक है। तो इस प्रकार से अपने सारे के सारे क्लियर हो रहे हैं। अब आप कहेंगे सर कब इसको जो है इसकी घोषणा की गई? उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में इसकी घोषणा की गई मेरे दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब अपन आगे बढ़ेंगे और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे असुमेलित क्या है, इनमें से मेरे लाडलों असुमेलित आपको बताना है। <coughs> सॉरी असुमेलित, देखिए राजाजी बाग रिजर्व मेरे दोस्तों ये कहां पर है? ये उत्तराखंड में, कोई गलत नहीं कर सकते, बिल्कुल सही है, ठीक है। अब काजीरंगा बाग दोस्तों ये भी आसाम में, कोई भी गलत नहीं कर सकते, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था कि भाई बोर बाग रिजर्व दोस्तों कहीं कहीं पुस्तकों में इसे छोटा, सबसे छोटा भी कहा जाता है। तो मेरे दोस्तों ये अरुणाचल में नहीं है, तो सर कहाँ पे है? तो बता चुका हूँ ना भाई साहब, महाराष्ट्र में। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। बोले सर कब घोषणा हुई इसकी? 2014 में इसकी घोषणा होती है मेरे दोस्तों। क्या? 2014 में इसकी घोषणा होती है।
नागरहोल बाघ परियोजना कर्नाटक में स्थित है। अब दोस्तों आप में से कौन कौन चाहते हैं कि जिस प्रकार अपन बाघ परियोजना जो अपन ने पढ़ी है ना, उसी प्रकार राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य की भी एक क्लास होनी चाहिए। मेरे दोस्तों ध्यान रखना, वो क्लास भी जरूर होगी। आप में से काफ़ी भाई बहन चाहते भी हैं, जो रेगुलर पढ़ते हैं सभी चाहते हैं साहब, सिंपल सी बात है ना। चलो अगला प्रश्न है, इनमें से असत्य क्या है? इनमें से असत्य क्या है? तो राइट आंसर जो है सतपुड़ा। काफी भाई बहनों तो क्या कहते हैं सर आप टॉपिक ले आइए, बस हमें मत पूछिए कौन सा टॉपिक पढ़ना, आप टॉपिक लाओ, हम तो पढ़ने के लिए तैयार हैं। बिल्कुल यही अपना विश्वास और स्नेह जो है बनाए रखिएगा। मेरे दोस्तों इनमें से असत्य देखिए, सतपुड़ा जो है ना उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार में इसकी घोषणा हुई। देखिए जिस भी प्रकार के प्रश्न आपके जो फॉर्मेट के पूछे जाते हैं ना सारे ऐड कर लिए ना, आप देख रहे हैं ना न्यू न्यू क्वेश्चन आ रहे हैं। तो सतपुड़ा दोस्तों उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार में इसकी घोषणा हुई क्या? बिल्कुल वही साहब, ठीक है, सही है, तो असत्य नहीं है। अचानक मार जो है दो हज़ार आठ नौ में इसकी घोषणा हुई मेरे दोस्तों, बिल्कुल वही साहब। औरंग जो है ना मेरे दोस्तों, ये औरंग कहाँ पर है? ये असम में है। कहाँ पर है? असम में। आप कहेंगे सर ऊपर वाले नहीं बताए, अरे साहब मध सतपुड़ा जो है ना, सतपुड़ा ये मध्य प्रदेश में मेरे दोस्तों, ठीक है। अचानक मार जो है ये छत्तीसगढ़ में, अब तो ठीक है, क्या कहाँ पे? छत्तीसगढ़ में। औरंग जो है मेरे दोस्तों ये असम में, और यहाँ पर ये असत्य है। क्या है असत्य? कैसे कि दो हज़ार छह में ये इसकी घोषणा नहीं, तो कब हुई भाई साहब? ये दो हज़ार सोलह में हुई इसकी घोषणा। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि नहीं है साहब? अब सर ये नाम दफा जो है उन्नीस सौ बयासी तिरासी में घोषणा तो हुई, लेकिन है कहाँ पर मेरे दोस्तों? ये अरुणाचल प्रदेश में। तो इससे ज़्यादा क्या लेंगे? बिल्कुल आसान सा प्रश्न था, ठीक है। आगे बढ़े दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन था। अगला प्रश्न आता है नंबर छब्बीस, रेड डाटा बुक किससे संबंधित है? देखिए दोस्तों आपको याद होगा राजस्थान में एक बुक का नाम था पीली, पीली बुक, ठीक है। आप सभी को पता है ना पीली बुक या फिर पीली किताब, जो कि अलवर के अंतिम शासक जो थे तेज सिंह, उनके द्वारा तैयार की गई थी, जो कि फॉरेस्ट रिपोर्ट थी जिसमें पीली बुक, ठीक है। वो मैं आपको कई बार बता चुका हूँ और पढ़ा चुका हूँ, आप सभी को इस बात से आप सभी वाकिफ है, है ना। चलो रेड डाटा बुक दोस्तों किससे संबंधित है? धार्मिक रिकॉर्ड हेतु या फिर राजनीतिक रिकॉर्ड हेतु, पशु पक्षियों के रिकॉर्ड हेतु या फिर पर्वतीय नगरों हेतु। पढ़ क्या रहे हैं? सिंपल सी बात है सर, हम तो यहाँ पर ये पढ़ रहे हैं। तो दोस्तों सी ऑप्शन जो है लॉक हो जाएगा आपका, ठीक है। अंतरराष्ट्रीय इसे रेड डाटा बुक कहा जाता है दोस्तों, मतलब कि I R B D, अंतरराष्ट्रीय रेड डाटा बुक। क्लियर सी बात है, ओके सर। अब देखिए दोस्तों ये क्यों है, क्योंकि देखिए पशु पक्षियों के रिकॉर्ड है तो ये जो संकटग्रस्त पशु पक्षियां हैं या फिर जो प्राणी है ना, उनकी जानकारी इकट्ठी करना इस रेड बुक डाटा का काम है, ठीक है। और दोस्तों इसकी स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई थी। बोले सर किसके द्वारा? अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ के द्वारा इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ चौंसठ में। मेरे दोस्तों ध्यान रखना, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आप ही के लिए कर रहे हैं मेरे साहब, ये अगर आप वनरक्षक और वनपाल बनने जा रहे हैं ना तो आप ही के लिए कर रहे हैं। वैसे तो हर भर्ती परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है ये, लेकिन भाई साहब आपके लिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, है ना। चलिए राजस्थान की दूसरी बाघ परियोजना है। जो भैया भाई ने समझ गए ना कि सबका सिलेबस इक्वल आता है, ऊपर चाहे वन रक्षक लिख दो, चाहे ऊपर मैं हाई कोर्ट ग्रुप डी लिख दूं, चाहे ऊपर जो है आर एस आई एस लिख दूं, मेरे दोस्तों सिलेबस जो है ना, देखिए अगर ऑप्टिकली जैसे कि अब ऑब्जेक्टिव के रूप में पूछा जाए तो सिलेबस भाई साहब सबका यही तो है ना। जो समझ गए ना कि सिलेबस सबका कॉमन आता है तो वो दोस्तों किसी न किसी वैकेंसी में ज़रूर हंड्रेड परसेंट सेलेक्ट होगा। अगर ये करते रहना सर ये इसकी क्लास कब चलेगी, तो भाई साहब ये है तो एक ही ना सिलेबस तो। चलिए तो राजस्थान की दूसरी बाघ परियोजना दोस्तों सरिस्का है, बी ऑप्शन सभी का राइट आंसर हो जाएगा। बोले सर सरिस्का जो है ये सबसे छोटा है, यही है क्या? हाँ दोस्तों राजस्थान में सबसे छोटा जो है ना अपना सबसे छोटा जो बाघ परियोजना है ना वो सरिस्का, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखना, राज्य की ये दूसरी है दोस्तों, राज्य की ये दूसरी परियोजना है, ठीक है। अब आप कहेंगे सर कब इसको यहाँ पर स्थापित किया गया? उन्नीस सौ अठहत्तर में इसको स्थापित किया गया है दोस्तों, ध्यान रखना परियोजना के रूप में, ठीक है। लेकिन ये अभ्यारण्य जो है ये कब बना था? उन्नीस सौ पचपन में सरिस्का अभ्यारण्य बन चुका था उन्नीस सौ पचपन में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं मेरे दोस्तों। अगला प्रश्न आता है कि भारतीय बाघों का घर किसे कहते हैं? देखिए दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय बाघों का घर किसे कहा जाता है? मतलब कि इनमें से इनमें से जो है आपको बताना है। जैसा कि ऑप्शन है भारतीय बाघों का घर अचानकमार होगा या सिमलीपाल होगा या फिर बांधवगढ़ होगा या फिर रणथंभौर होगा। दोस्तों राइट आंसर सभी का होगा डी ऑप्शन रणथंभौर। रणथंभौर जो है ना दोस्तों ये कहाँ पर है, ये अपना कहाँ पर है मेरे दोस्तों, ध्यान रखना है सभी को, ठीक है। ऐसा नहीं कि भाई जो है भूल जाए। तो रणथंभौर जो है सवाई माधोपुर है और इसके बारे में काफ़ी जानकारी, जैसे कि ये राज्य का सबसे बड़ा जो है वन, देखिए दोस्तों राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान भी है, ठीक है। और दोस्तों राज्य का सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान भी है, राज्य का सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान भी है और राज्य का सबसे पहला पहली बाघ परियोजना भी है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। और दोस्तों ध्यान रखना कि जो है ना ये, ये कब बना दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय उद्यान बना था उन्नीस सौ अस्सी में। इससे पहले ये क्या बना था? वन्यजीव, वन्यजीव अभ्यारण्य बना था उन्नीस सौ पचपन में। आप कहेंगे सर ये जो है बाघ अभ्यारण्य कब बना? तो दोस्तों बाघ अभ्यारण्य उन्नीस सौ तिहत्तर में बना, ठीक है। ये जानकारी रखना बहुत जरूरी है दोस्तों, कई बार अपन जो है कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। और दोस्तों यहीं पर जो है आपको याद होगा कि यहीं पर बाघ विस्थापन की जो घटना हुई थी दोस्तों अट्ठाईस जून दो हज़ार अठारह आठ को, अट्ठाईस जून दो हज़ार आठ को आपको याद होगा एक घटना हुई थी, कौन सी? बाघ विस्थापन की, जो कि दोस्तों बाघ का नाम था सुल्तान, मैं बता चुका हूं, और बाघिन का नाम था बबली, और इन दोनों को कहां पर छोड़ा गया था? सरिस्का अभ्यारण्य में छोड़ा गया था मेरे दोस्तों। सरिस्का कहां पर है? अलवर में। सिंपल सी बात है मेरे लाडो। आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं, आइएगा।
अगला प्रश्न है, देश में पहली बाघ विस्थापन, और रे साहब बड़ा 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 जो है क्या हुआ, झटका लगा है ना। चलो कोई बात नहीं दोस्तों, यहाँ पे आपके लिए जो है ये क्वेश्चन, अ, रिपीट ही समझ लीजिए, ठीक है, क्योंकि एडवांस बताया है मैंने, तो आप जो है बिल्कुल यहाँ पे आंसर <laughs> बता दीजिएगा। और दोस्तों ये अट्ठाईस जून, अट्ठाईस जून 2008 को ये घटना होती है। बाघ का नाम है दोस्तों सुल्तान और बागिन का नाम है दोस्तों क्या, बागिन का नाम बबली, दोनों को हेलीकॉप्टर की सहायता से सरिस्का में छोड़ा गया था मेरे लाडलों। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे जरा ध्यान देंगे। देखिए दोस्तों क्या पूछा जा रहा है आपसे, थोड़ा सा दो मिनट लेट हुआ हूँ वैसे इसमें है ना, तो एडवांस भी टॉपिक भी तो भाई साहब शिद्दत के साथ क्लियर कर रहे हैं ना। तो बघेरों के लिए प्रसिद्ध क्या है, बघेरों के लिए क्या प्रसिद्ध है, जवाहर सागर अभ्यारण्य बघेरों के लिए प्रसिद्ध है क्या? ये राजस्थान के अभ्यारण्य मेरे लाडलों कहाँ के, राजस्थान के अभ्यारण्य क्या है, ये वन्य जीव अभ्यारण्य, बाघ अभ्यारण्य नहीं है, ध्यान रखना। देखिए जवाहर सागर अभ्यारण्य या शेरगढ़ अभ्यारण्य या फिर जयसमंद अभ्यारण्य या फिर भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य है। काफ़ी भाई बहनों के लिए कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन आ टपका है लास्ट का। मेरे दोस्तों जयसमंद अभ्यारण्य होगा क्या? जयसमंद बोले सर कहाँ पे, उदयपुर वाला क्या? हाँ साहब वही। और दोस्तों पूछा जाए कि कितना है तो बावन वर्ग किलोमीटर है दोस्तों, ठीक है, बावन वर्ग किलोमीटर का, ये ज़्यादा नहीं है। और दोस्तों ये जो है ना, ये एक नवंबर 1955 को, 1955 को वन्यजीव अभ्यारण्य घोषित हुआ था। और दोस्तों इसे जलचरों की, जलचरों की बस्ती का न-, उपनाम भी दिया गया, जलचरों की बस्ती, ठीक है साहब, हो गया क्लियर। तो सी ऑप्शन जो है राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों आज के थे ये क्वेश्चन, उम्मीद करूंगा आपको क्लास जो है अच्छी लगी होगी। और दोस्तों देखिए मुझे नहीं लगता कि देखिए कभी-कभी दो या चार, दो तीन मिनट आपको ज़्यादा लगते होंगे, ठीक है। अगर आप चाहते कि सर हमारा तो मॉक टेस्ट ही होगा, आपको एक कोई जो है ना, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, मैं तो आपको बता रहा हूँ एग्जाम्पल, कोई आपको कोई बोर्ड पे बता रहे हैं, ठीक है, क्या बोर्ड पे बता रहे हैं और कह रहे हैं इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ, फिर आपको कह रहे हैं ये उसका सही है, ये उसका सही है, इसमें आपका क्या टाइम वेस्ट नहीं होता है क्या? फिर दोस्तों ये आप बिल्कुल एक बार विचार कीजिए इस पर, ठीक है। तो इसका क्या होगा, वो आपको बीस से तीस मिनट, बीस से तीस क्वेश्चन देंगे और उसमें भी आप आधा घंटा खर्च करेंगे, लेकिन वहाँ पर कुछ नहीं कहेंगे। यहाँ पर देखिए क्या कमेंट आया है, बताऊंगा आपको। देखिए क्या कमेंट आया है, पंद्रह मिनट की क्लासेज, क्लासेज है और टाइम ज़्यादा लगाते हो। अरे भाई साहब, कल रात्रि की क्लास थी ना दोस्तों, जो कि मैंने आपको बताया था राजस्थान GK की जो थी, अपने राष्ट्रीय जो है राजमार्ग वगैरह पढ़े थे सारे।
उसमें, उसमें कितने 40 मिनट लगे थे क्वेश्चन, कितने, सीधी सी बात बता रहा हूँ, 30 क्वेश्चन थे, 40 से 42 मिनट लगे थे। कितना महत्वपूर्ण डाटा बताया होगा उसमें, एक क्वेश्चन पे दोस्तों कितनी जानकारी, पाँच पाँच छः छः क्वेश्चन जो है क्लियर होते हैं अपने, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये कहते हैं कि 15 मिनट की क्लास, मैं तो कहता हूँ ये 15 की नहीं थी, कल जो रात्रि की क्लास थी ना वो सिर्फ 8 मिनट की ही थी, ठीक है। क्या 8 मिनट की थी? अगर मॉक टेस्ट लूँ तो उसमें क्या विद्यार्थी संतुष्ट होते? मेरा जवाब तो उनको ये था, भाई साहब देखिए अगर हमारे लिए कोई हमें सजेस्ट करे तो हमारे लिए तो गुरुदेव ही है। तो ये मॉक टेस्ट नहीं है भाई साहब, ये व्याख्या सहित क्लास होती है। यहाँ पे कोई आ, उनको पता नहीं होगा, कोई बात नहीं। यूं तो आपने 15 मिनट ज़्यादा ही बताए हैं, 8-10 मिनट की वीडियो थी, फटाफट से हो जाती, वो भी करते हैं अपन यहाँ पे, है ना, वो भी करते हैं। क्या ऐसा करने से आप संतुष्ट हो जाते हैं? आपके लिए सही होता है क्या ये? मेरे हिसाब से नहीं होगा भाई साहब। कोई एक आध ऐसे आते हैं, लेकिन मुझे पता है कि मेरे साथ जो पढ़ने वाले हैं ना, हर भाई हर बहन खुश है और बड़े शानदार और शिद्दत तरीके से पढ़ रहे हैं। मुझे पता है, मुझे पूर्ण रूप से विश्वास है कि आप अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं और आपको विश्वास है कि सर हमारे लिए शानदार कंटेंट लेकर आते हैं। दोस्तों जो मेहनत करते हैं, मेहनत को समझेंगे ना, उसी की मेहनत सफल हो सकती है, क्योंकि जो है ना किसी के विचारों को समझ सकते हैं वही। चलिए साहब, तो ये जो है दोस्तों ऐसे कमेंट जो है ना करें प्लीज़। और आज का प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, राजस्थान वानिकी। देखिए दोस्तों कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जब इतनी सारी मेहनत करते हैं ना और तब इस प्रकार के कमेंट आते हैं ना, दिमाग घूम जाता है। चलिए यहाँ पर आज का क्वेश्चन है आपके लिए मेरे दोस्तों, राजस्थान वानिकी एवं वन्य जीव प्रशिक्षण संस्थान जो है ना कौन से जिले में है, ये बताना है, ठीक है। तो बाहर आके कमेंट में जरूर बताइएगा प्यारे भाई बहन, सभी मिलके बताइएगा राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। राजस्थान वानिकी एवं वन्य जीव प्रशिक्षण संस्थान कौन से जिले में स्थित है? मेरे हर भाई हर बहन को क्लासेस समर्पित, और इसका आंसर आपको बाहर आके कमेंट में बताना है मेरे दोस्तों, यहाँ पे नहीं बताना, ठीक है। अब दोस्तों देखिए आप सभी का आभार तो है ही है, लेकिन शेयर वगैरह ज़रूर करें आपकी क्लासेस को दोस्तों, शेयर करें ताकि मुझे भी जो है लगे कि आप मुझे हौसला दे रहे हैं, मेरा सपोर्ट कर रहे हैं। सभी का आभार, सभी का धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। और दोस्तों कल का टॉपिक आपको रात्रि की क्लास में बता दिया जाएगा। आप सभी का आभार, धन्यवाद।